आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies and nature's treasure में आपका स्वागत है। साथियों, आज बात करेंगे Bryophyllum की। पत्थरचूर, Bryophyllum_pinnatum कैलेंचू पिन्नेटा। ये क्रेसुलेसी का मेंबर है और किडनी स्टोन के रिमूवल के लिए इसका मुख्यतः उपयोग में लिया जाता है। इसके स्कूलेंट leaves आप देख रहे हैं। इन स्कूलेंट्स लीव के जो मार्जिन है, यहाँ से भी इसकी रूट्स डेवलप हो जाती हैं और इनके माध्यम से भी इसका propagation हो जाता है और ये बिफोर फ्लावरिंग कंडीशन में इस समय हमें दिख रहा है। leaves के माध्यम से, कटिंग के माध्यम से सहजता से इसका propagation हो जाता है। इसका जो टेस्ट होता है थोड़ा थोड़ा सैलाइन जैसा लगता है और ये यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट हो चाहे किडनीज हों, उनके स्टोन के रिमूवल के लिए बहुत अच्छा कार्य करता है। इसके पत्र का पेस्ट बनाकर और पानी के साथ मिलाकर 10 से 15 एमएल आप सेवन कीजिए। आप देखेंगे कि 10 टू 15 डेज़ के अंदर किडनी में जो या यूरिनोजेनाइटल ट्रैक्ट में कहीं कोई स्टोन की समस्या है उसको आसानी से दूर करता है। साथ ही इसका जो पेस्ट होता है उसके अंदर घाव को भरने की क्षमता होती है, जिसको हम वुंड healing कैपेसिटी कहते हैं। चाहे कटिंग के कारण या बर्निंग के कारण कोई घाव है तो उसके healing के लिए आप इसका उपयोग कर सकते हैं। ग्रे हेयर्स की समस्या हो, अगर बाल ग्रे हो गए हों तो इसका आप पेस्ट बनाकर बालों में लगा सकते हैं और बालों में लगाने के बाद लूकवार्म वाटर से आप इसको वॉश कर दीजिए। धीरे धीरे आप देखेंगे कि ग्रे हेयर्स की समस्या दूर हो जाती है। पेट की गर्मी हो गई हो, गर्मी को शांत करने के लिए आप इसका जूस बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। ये डाइजेस्टिव है, हेयर टॉनिक है और एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटीज़ होने के कारण स्किन के ऊपर अगर कोई इन्फेक्शन है, फंगल ग्रोथ है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, उसको ये सहजता से दूर करता है। कई बार डायबिटीज़ में अगर रोगी होता है तो उसके घाव नहीं भरते हैं, तो ऐसे रोगियों के लिए भी इसके पत्ते का पेस्ट बनाकर घाव के भरने के लिए इस्तेमाल में लाया जा सकता है। यह वात पित्त कफ तीनों की प्रकृति को बैलेंस करने वाला होता है और इसके खट्टे पत्ते बड़े टेस्टी लगते हैं। हल्के हल्के खट्टे और नमकीन जैसे इसके पत्ते होते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। जूस बनाकर आप इसका सेवन कर सकते हैं। देखिए इसके जो मार्जिन्स हैं, यहाँ से भी रूट्स डेवलप हो जाती हैं, एडवेंटिशियस रूट्स डेवलप हो जाती हैं और उससे भी इसका propagation हो जाता है। कई बार हेयर फॉल की समस्या है या एलोपीशिया की समस्या है जिसमें बाल उड़ जाते हैं, उनको भी ये दोबारा से लाने का और घने काले बाल आ जाते हैं, उसके लिए भी आप इसको उपयोग में ला सकते हैं। पेट की समस्या के लिए, स्किन की प्रॉब्लम्स के लिए इसको आप यूज़ कर सकते हैं। किडनी स्टोन की समस्या हो, मुख्यतः यह डिटॉक्सीफायर का कार्य करता है।
लीवर और किडनी डिटॉक्सिफिकेशन का एक कार्य करता है, ब्लड को प्यूरिफाई करता है। विभिन्न प्रकार के जो मिनरल्स इसके अंदर पाए जाते हैं वो कई बार एक्सेस मिनरल्स के लेने के कारण जो डिसबैलेंस होता है उसको भी रेगुलेशन में कार्य करता है। मिनरल्स के बैलेंस करने के लिए, उनको प्रॉपर हार्मोन्स को रेगुलेट करने के लिए, हार्मोन फंक्शनिंग, और ये क्या करता है कि हार्मोन को रेगुलेट करके मिनरल्स की कंसंट्रेशन को body में रेगुलेट करता है। बहुत अच्छा ये कार्य करता है। हार्मोन्स को पहले रेगुलेट करता है, उसके बाद body में जो मिनरल्स की डेफिशिएंसी हो गई है या इम्बैलेंस हो गया है उसको ये ठीक करता है, सही करता है। बहुत सेफ प्लांट है, सेफली आप इसको यूज़ कर सकते हैं। propagation सिंपल है, गमलों में लग जाता है। औषधीय गुणों के लिए organic cultivation करना हमेशा हमारा सबमिशन है, क्योंकि हैवी मेटल्स का अकुमुलेशन ये soil से बड़ा फास्ट करता है। organic cultivation से जो इसके leaves तैयार होते हैं उसके अंदर मेटाबोलाइट्स की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है और उनकी healing प्रॉपर्टीज़ भी बहुत अच्छी पाई जाती हैं। इसीलिए मेरा तो सबमिशन होगा कि आप ऑर्गेनिकली प्रोड्यूस मटेरियल का ही सेवन करें अच्छे औषधीय गुणों के लिए। बहुत अच्छा ये कार्य करता है। हार्मोन्स के regulation, liver kidney remediation, skin problems को दूर करते हुए एंटीफंगल एक्टिविटीज़ के लिए, एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी के लिए, वुंड healing एक्टिविटी के लिए, एंटी डायबिटिक एक्टिविटी के लिए, ये पेनक्रियास को भी इंसुलिन के सिंथेसिस के लिए स्टिमुलेट करता है। body के टॉक्सिन्स को रिमूव करने का डिटॉक्सीफायर का ये कार्य करता है। ये जो जानकारी है आप अपने मित्रों के साथ, साथियों के साथ साझा कीजिए ताकि वो भी औषधीय गुणों से लाभ उठा सकें। साथियों, इसके सेवन करते समय अगर आप एलोपैथी की मेडिसिन का सेवन कर रहे हैं तो अपना ब्लड ग्लूकोज लेवल आप चेक करते रहें, कहीं ज़्यादा डाउन ना हो जाए। इस प्रकार की सेफ्टी आपको लेनी चाहिए। और चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि आपको नित्य प्रति नए प्लांट की जानकारी स्वास्थ्य के संरक्षण हेतु मिल सके। मित्रों, आपके क्षेत्र में इस प्लांट को किस नाम से जाना जाता है ये भी आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, ताकि ज्ञान का संरक्षण, जानकारी का संरक्षण, प्लांट की जो इन्फॉर्मेशन है, वर्नाकुलर नेम्स हैं, उसको भी हम कंजर्व कर सकें। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार।